सभी नए व्यूअर्स से अनुरोध है कि वे कृपया Jaipur Dialogues को सब्सक्राइब करें और जो पुराने व्यूअर्स हैं और उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब करें और अपने मित्रगणों को, अपने जान पहचान वालों को भी Jaipur Dialogues का कंटेंट। नमस्ते, मैं हूं Sanjay Dixit और आप देख रहे हैं the Jaipur Dialogues. हमारे सर जी की नौटंकी पूरी तरह से जारी है। सर जी की नौटंकी क्यों जारी है? क्योंकि आज तो भाई Sanjay Singh ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये एक्सेप्ट कर लिया, ये मान लिया कि swati maliwal की पिटाई हुई थी। swati maliwal की पिटाई का उन्होंने खेद भी प्रकट किया, खेद प्रकाश किया, लेकिन पूरी की पूरी जो जिम्मेदारी है उस विभव कुमार पर डाल दी, जिसने जो कुछ भी किया था, थापा मुक्की की थी, झापड़ लगाए थे, बाल खींचे थे, ये कुछ भी किया था, वो पूरा का पूरा जो है वो सुनीता भौजाई के कहने पे किया था। अब Kejriwal की ये हिम्मत भी नहीं पड़ सकती कि सुनीता भौजाई को मना कर दें। सुनीता भौजाई जो है अगर चाहेंगी तो Kejriwal की ऐसी तैसी कर देंगी, खासतौर से तब जब उसका जेल जाना तय है, दो तारीख को उसको वापस जाना ही है जेल। तो भाई ये जो नया बखेड़ा आरंभ हुआ है उससे कई लोगों की जान में जान आ गई है। Kejriwal को बैकफुट पे जाना पड़ा। Kejriwal ने बुलाया क्यों था आतिशी को? सॉरी, आतिशी नहीं, swati maliwal को। आपको ध्यान है swati maliwal को इन्होंने दिल्ली से बना दिया था राज्यसभा का सदस्य। अब राज्यसभा का सदस्य आप जानते हैं कि आम आदमी पार्टी में यूं ही नहीं बनाया जाता, उसके बनाने के लिए बहुत सारी क्वालिटीज होनी चाहिए। तो गुप्ता जी हैं एक, आपको पता है, वो बड़े बिजनेसमैन हैं, वो करोड़ों रुपए दे के उन्होंने राज्यसभा का टिकट खरीदा था। दूसरे गुप्ता जी जो थे उन्होंने एक बार ले लिया था, दूसरी बार थोड़ी आनाकानी की तो उनको रास्ता दिखा दिया गया और swati maliwal को बना दिया गया। क्यों? क्योंकि swati maliwal जो थी वो क्रिप्टो करेंसी जो भी बनाई गई थी उसकी इंचार्ज थी। तीसरा Sanjay Singh को, Sanjay Singh को आपको पता ही उनका रोल सामने आ ही गया कि वो पूरे के पूरे फैसिलिटेटर थे लिकर स्कैम में। अब दिक्कत यहाँ आई कि इनको ये लगा कि हमें अभिषेक मनु सिंघवी की इस समय अधिक आवश्यकता है। पंजाब वाले जितने भी थे, इन्होंने पंजाब से जो सात सांसद बनाए राज्यसभा के, उनमें से एक भी इनसे बात करने को ही तैयार नहीं। वो ऐसे लोग बना दिए जो कि अपने आप को मॉरली सुपीरियर समझते थे, और ऐसे लोग जो हैं वो कतई किसी भी प्रकार से Kejriwal की सहायता में कुछ भी करने के लिए तैयार नहीं थे। दूसरी तरफ यदि तैयार भी थे तो उधर से भगवंत मान ने इशारा कर रखा था कि भाई कुछ नहीं करना है, तुसी तो बैठे रहो। भगवंत मान की अपनी अलग राजनीति है। भगवंत मान ये चाहते हैं, जैसा कि मुझे मेरे पंजाब के सोर्स से पता चला कि भगवंत मान ये चाहते हैं कि धीरे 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 ये Kejriwal नाम का जो नासूर है वो दूर हो जाए, जेल में पड़ जाए, जेल में पड़ के सड़ता रहे, सड़ जी जेल में सड़ते रहें, ऐसा भगवंत मान चाहते हैं। लेकिन उनको ये तो पता है कि ये सड़ते रहेंगे, दूसरी तरफ से उनका डायरेक्ट थोड़ा सा अमित शाह से कम्युनिकेशन भी चलता रहता है, क्योंकि अमित शाह होम मिनिस्टर हैं और पंजाब सरकार से तो होम मिनिस्ट्री को काम पड़ता ही रहता है, बॉर्डर स्टेट है, लगातार कांटेक्ट रहता है। तो होम मिनिस्टर ने भी संभवतः इनको ये इशारा कर रखा है कि भाई तुम जो है धीरे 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 अपनी जो खिचड़ी है उसका पतीला अलग कर लो, तो उसका पतीला अलग कर लोगे तो फिर हम तुमसे डायरेक्ट डील करके बहुत सारी जो तुम्हारी समस्याएं आ रही हैं तुमको स्टेट चलाने में, उसका भी हम कोई ना कोई उपाय निकाल देंगे। वैसे भी आपको पता है कि बहुत आराम से चल रहे थे भगवंत मान जी जब तक कि 50 दिन अंदर थे, नहीं तो पहले उनको जो है एक तरह से कंडक्टर की ड्यूटी निभानी पड़ती थी। जो हवाई जहाज़ था उनका स्टेट प्लेन, वो उड़ाता तो पायलट था, लेकिन वो कंडक्टर के रूप में साथ बैठते थे और ले जाते थे सर जी को जगह जगह पूरे देश में घुमाते थे, जहाँ भी जाना होता था उनको साथ जाना पड़ता था। तो उनका मजाक भी उड़ रहा था पंजाब में, क्योंकि आप जानते हैं पंजाब में जो है ये गुलामी बड़ी बुरी मानी जाती है। तो इनकी जो शोहरत थी भगवंत मान की वो हो रही थी कि जैसे कि वो एक गुलाम हो गए हैं Kejriwal के, तो उस इमेज से भी वो बाहर आना चाहते हैं। तो उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट था कि वो किस तरह से आगे अलग हों, अलग हों। अलग होने में उन्होंने ये भी कर दिया कि सारे राज्यसभा सांसदों को ये इशारा कर दिया कि तुम ना तो इनको सपोर्ट करो और ना किसी और तेरा तरीके से इनके संपर्क में रहो। इसलिए अब अभिनय अभिषेक मनु सिंघवी ने ये शर्त रख दी, कठिन शर्त, कि भाई तुम हमको यहाँ से राज्यसभा भेजो, हम तुमसे फीस नहीं लेंगे, तुम हमको राज्यसभा भेज दो तो हम तुम्हारी जो फीस है उसको हम छोड़ देंगे, वेव ऑफ कर देंगे। तो इसमें भी एक स्कैंडल शुरू हो गया, आपको ध्यान हो या ना हो मैं बता दूं, क्योंकि Kejriwal जी कह रहे हैं कि मेरी जो वकील की फीस है वो राज्य सरकार भरे। अब राज्य सरकार को यदि वो फीस भरनी है उनके जेल जाने की, भाई राज्य सरकार ने ये तो नहीं कहा था कि तुम करप्शन करो, राज्य सरकार ने ये तो नहीं कहा था कि तुम गोवा के लिए फंड इकट्ठे करो, राज्य सरकार का ये काम भी नहीं है। ईडी का केस है, मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, मनी लॉन्ड्रिंग में पूरी आम आदमी पार्टी को अक्यूज बनाया जाएगा ऐसा ईडी ने कह दिया है। एक दो दिन में चार्जशीट भी फाइल हो जाएगी जिसमें आम आदमी पार्टी और Kejriwal जो है वो दोनों बाई नेम अक्यूज्ड बनेंगे और वो पूरी की पूरी जो गोवा वाली मनी ट्रेल है उसमें सम्मिलित बताए जाएंगे।
तो ये जो कार्य है, जब ये फंस गया इनका मामला कि भाई देखिए राज्य सरकार तो इतना भारी बिल नहीं पे करेगी, भारी क्या वैसे भी ये आपका पर्सनल मैटर है, ये बिल पे नहीं किया जाएगा। तो अब अभिषेक मनु सिंघवी को पेमेंट कैसे हो? दो नंबर का पैसा जो है सारा का सारा अटक गया है इस बार। वैसे भी मैं आपको बता दूं, इसी से रिलेटेड जो दूसरी बात हो रही है ना, कई स्थानों पर कहा जा रहा है कि भाई देखिए इस बार जो है वो पोलिंग डाउन है, वोटर टर्नआउट जो है वो डाउन है। वोटर टर्नआउट के डाउन होने का एक बड़ा कारण ये है कि इस बार पार्टियों के पास वो कैश नहीं है, विशेषकर कांग्रेस इत्यादि के पास, आम आदमी पार्टी इत्यादि के पास, यहाँ तक कि साउथ में भी जो बड़ा पैसा चलता है चुनाव के टाइम पर, उस पे भी परेशानी आ गई है, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग के लॉज इतने स्ट्रिक्ट हो गए हैं और जो मनी लॉन्ड्रिंग के जो बड़े-बड़े व्यापारी थे वो सारे के सारे ईडी के गिरफ्त में है। तो किसी के पास पैसे सर्कुलेट करने का, कैश करने का जरिया नहीं है। इसलिए शराब और कबाब ये जो आखिरी दिन बंटता था, यानी कि बोतल और पार्टी, ये सारी चीजें नहीं हो पा रही हैं। और इस कारण से जो एक वो थोड़ा सा एक तबका होता है जो दारू के बाद ही वोट देता है, दारू और पार्टी के बाद ही वोट देता है, वो वोट देने नहीं आ रहा। तो वोट देने में उसका इंटरेस्ट वैसे भी नहीं है, उसको पता है कौन जीत रहा है, उसको मोबिलाइज जो है ये दूसरे लोग ही कर रहे थे। तो ये इशू जो है ये हमारे सर जी के साथ भी आ गया। इसलिए उन्होंने swati maliwal को बुलाया कि swati maliwal तुम आओ, और वहां पर बात ये हुई कि तुम अपनी राज्यसभा सीट छोड़ दो, हम तुमको दूसरा कोई एडजस्टमेंट कर देंगे और राज्यसभा सीट हमको अभिषेक मनु सिंघवी को देनी है। swati maliwal ने कर दिया मना। उसके बाद swati maliwal का जो कुछ भी हुआ उसका अब ठीकरा जो है वो विभव के सर पर फोड़ा जा रहा है। अच्छा, विभव के सर पर फोड़ा तो जा रहा है, लेकिन ये मामला इनको और भी भारी पड़ सकता है, क्योंकि विभव के पास इनके सारे राज हैं। जितने भी कार्यक्रम इनके हुए हैं आज तक, उनका सबका राज विभव के पास है और विभव यदि चाहे तो इनको पूरी तरह से एक्सपोज करके रख सकता है। इसलिए भाई इनकी गति जो है वो हो गई है सांप छछूंदर वाली। एक तरफ swati maliwal को मनाना है, swati maliwal को मना तो लिया मैंने, मुझे लगता है ऐसा, इनको मना तो लिया, कुछ प्रॉमिस कर दिया होगा, ये भी कह दिया होगा कि नहीं तुम राज्यसभा सांसद बनी रहो, तुमको हम नहीं हटा रहे हैं, और उसके साथ कुछ और भी प्रॉमिस कर दिया होगा कि देखो भाई पुलिस के पास मत जाओ। तो उन्होंने अभी तक रिटर्न में पुलिस के पास अपनी कंप्लेंट फाइल नहीं कराई है।
लेकिन जो इशू हो गया तो वो तो हुआ ही था, तो उसका ठीकरा जो विभव के ऊपर पड़ा है ये इनको महंगा पड़ने वाला है। विभव इनका राजदार है, या तो विभव से पहले सेटलमेंट किया होगा, विभव को कहा होगा भाई तेरे ऊपर हम डालेंगे इसको और थोड़ा बहुत ऐसा कुछ हल्का फुल्का केस बन जाएगा, कोई बात नहीं है, दो चार दिन जेल हुआ ना बेल हो जाएगी, मामला हल्का ही है, कोई खास बात नहीं है, वैसे भी राइटिंग में कंप्लेंट हो नहीं रही है, राइटिंग में कंप्लेंट होगी नहीं तो फिर हम तुमको मैनेज कर लेंगे, लेकिन ये थोड़े दिनों तक तुम ये जो है ये जहर पी लो, विष को अपने कंठ में रख लो विभव बाबू। तो विभव बाबू जो हैं वो फर्ज अदायगी कर रहे हैं, फर्ज अदायगी कर रहे हैं, मालिक का नमक अदा कर रहे हैं जी। लेकिन हमारे होम मिनिस्ट्री, दिल्ली पुलिस वो इस मामले की तह पर जाने में आमादा है, इसलिए आगे के दिन नौटंकी और चलेगी। अगले पार्ट के लिए आप प्रतीक्षा करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सभी नए व्यूअर्स से अनुरोध है कि वे कृपया Jaipur Dialogues को सब्सक्राइब करें और जो पुराने व्यूअर्स हैं और उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब करें और अपने मित्रगणों को, अपने जान पहचान वालों को भी Jaipur Dialogues का कंटेंट रिकमेंड करें और सब्सक्राइब करावें।